Hello friends, welcome to varsha's kitchen. Friends, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ पोटैटो सैंडविच, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करके आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और जीरे के भुनते ही एक प्याज डाल देते हैं बारीक कटा हुआ, और एक हरी मिर्च डालेंगे। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट भून लेंगे। अब इसमें तीन चम्मच हरी मटर डाल लेते हैं, तो मटर को भी इसके साथ दो से तीन मिनट हम भूनेंगे। अब एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच नमक डालेंगे और आधा चम्मच chaat masala. तो मसाले डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट हम भून लेते हैं। हम तो मसाला भुन चुका है। चार उबले हुए आलू लिए हैं, तो मैश करके लिए सभी आलू को इसमें डाल लेते हैं। अब आलू को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम दो से तीन मिनट भून लेंगे। तो इस तरह से मसाले को मैंने मिक्स करते हुए भून लिया है। अब इसे हम ढक देते हैं। तो पाँच मिनट करीब ढक के पकाएंगे, जिससे हमारी मटर सॉफ्ट हो जाएगी। पाँच मिनट बाद चेक कर लेते हैं। आधा चम्मच करीब नींबू का रस डालेंगे और दो चम्मच करीब धनिया डाल देते हैं। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसे हम ठंडा कर लेते हैं। अब चार ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं। तो सबसे पहले दो ब्रेड पर हम हरे धनिया की चटनी को अच्छे से लगा देंगे। तो आप चाहो तो बटर भी लगा सकते हो। और दो ब्रेड पर tomato kechup लगाएंगे, अच्छे से चम्मच से इसको स्प्रेड कर देते हैं। अब एक ब्रेड उठाएंगे, आलू मसाला जो बना के रखा है तो पूरी ब्रेड पर आलू मसाले को अच्छे से लगा देते हैं। तो मसाला लग चुका है। अब दूसरी ब्रेड उठाएंगे, इसके ऊपर रख लेते हैं। अब एक तवे पर मैंने एक चम्मच desi ghee डाल लिया है, अच्छे से फैला लेंगे। अब ब्रेड के सैंडविच को रख देते हैं। एक साइड से सिकते ही इसे पलट लेंगे और इसके नीचे भी थोड़ा सा घी लगा लेते हैं, जिससे दोनों तरफ से सैंडविच हमारा क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो सैंडविच हमारा अच्छे से क्रिस्पी सिक गया है, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। Thank you.